बहादुरगण में एक जीते जाकती बुज़गों को हरियाना सरकाट द्वारा मिरत लेने का मामला सामने आया है जिहां बहादुरगण के रहने वाले मोहनलाल को कागजों में मिरत दिखा कर उनकी बुढ़ापे की पेंसन काड़ दे गई बुजर्ग मोहनलाल उनके बेटे पांच महीने से कई बार पेंसन बहाली को लेकर अधिकारियों के कार्यालों के चक्कर काट चुके हैं लेकिन अब तक उनकी समस्य का समाधान नहीं हुआ बुजर्ग मोहनलाल भादुरगड के किले मोहले में रहते हैं पिछले लंबे समय से वहर्याना सरकार द्वारा बुजर्गों को समान के तोर के पेंसन ले रहे थे लेकिन पांच महीने पहले बुजर्ग मोहनलाल को उमरत दिखा कर उनकी महीने की मिलने वाली पेंसन बिभाग दोरा बंद कर दी अपनी पेंसन बहाली के लिए बुजुर्ग मोहनलाल ने राजनिताओ और अधिकारियों के कार्यालों के कई चेकर काटे लेकिन उन्हें मिलने शुरू नहीं हुए गलती अधिकारियों की है लेकिन खामियाजा बुजुर्ग मोहनलाल को भुगतना पड़ मैं जिन्दा हूं और मेरी इतनी उमर है सो साल के करीब है और अधिकारियों से मैं काई दोवा मिल चुका हूं कुछ सुनवाई नहीं है वेज़े और मैं गरीब आजू मने करता दिना है लोगों का कैसे दूँगा मैं वेज़े जिन्दा अदमी को मार दिया मुझे ऐसी पिंशन की जुरूत ने मार अमत मुझे बहुए और मार मत मुझे मरा हमत को हो गया यह चार मेने हो गया जी पहले पिंशन मिलती नहीं सारा हुष्थ आफए ओ देवीलाल के बुलाबर की पिंखेन मिल रही थी मुझे, शोर रुपर से पिंखेन चालू होई थी, जिन्दर नाम पंकाज है जी, मैं शीरी मोलाल जी का बेटा हूं, तो उन्होंने जजज़र में एप्लिकेशन लिख कर दे कर आया था, उन्होंने कहा था, डेड़ मिने में हो जाएगा, उस बात को भी दो मिने से जद्धा ही हो गया, जी, और मेरे हिसाब से कोई अप्लिकेशन लिख रखाई रहेगी, क्या है क्या है और नहीं कोई सुनगा ही नहीं है, जी वैसे कहाने का मनला, जी पतानी कब से ले रहे हैं, जी, छोटे जब गुड़ापः पेंशन सब स्टा तो अब जो मिल रही है और बंद कर दीजिए पांच मांवी में अलगने वाला है जी जिए और आपने मृत्यू दिखा के उनकी और पेंशन बंद कर दीजिए और और कुछ नहीं और जीए कि आता कुछ भी नहीं और यह सामने जी जीवित है जी देखो झाल